Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan history में अपन बात कर रहे थे राजस्थान में पॉलिटिकल अवेयरनेस किस किस तरीके से फैली, किन किन इंस्टीट्यूशंस ने इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया, कौन कौन से न्यूज़पेपर्स थे और कौन कौन सी इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़ थी जिनके बारे में अपन ने डायरेक्टली इनडायरेक्टली बहुत बार जानने की कोशिश की है। ठीक है, ये पार्ट पार्ट नंबर टू रहेगा जिसमें बचे हुए जो भी मेजर इंस्टीट्यूशंस हैं जिन्होंने पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था राजस्थान में, उनके बारे में अपन जानने की कोशिश करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने पहले से करने से पहले एक छोटी सी चीज़, अगर आप नए हैं तो Gargi Classes को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। पूरी सीरीज़ कंप्लीट चल रही है, राजस्थान ज्योग्राफी कंप्लीट हो गई, राजस्थान आर्ट एंड कल्चर और राजस्थान हिस्ट्री ये पैरेलल चल रही है, तो ओवरऑल जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने का टारगेट है अपना। और इसके अलावा आप करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो डेली सुबह दो न्यूज़पेपर मैं अपलोड करता हूं, एक तो editorial and idea page of Indian Express और एक आपका एक्सप्लेन पेज। इससे क्या है, बहुत सारे जो कंटेम्प्रेरी इश्यूज चलते रहते हैं वो आपके क्लियर हो जाते हैं अगर आप उन वीडियोस को फॉलो कर रहे हो तो। तो इस तरीके से ये पूरा अपना कोर्स कंप्लीट है, ये चल रहा है अभी करंटली। और साथ में आप दूसरे वीडियोस को भी देख सकते हो जो कि अलग अलग फैकल्टीज़ के द्वारा कंडक्ट किए जा रहे हैं। राजस्थान ज्योग्राफी के वीडियोस कंप्लीट हो गए हैं, उसमें केवल सेंसस वाला पार्ट बाकी है। इसके नोट्स अवेलेबल हैं और उन नोट्स से रिलेटेड कि आप कैसे अवेल कर सकते हो उन नोट्स को, उनसे रिलेटेड आप टेलीग्राम चैनल पे जाके और वहाँ पर डिटेल चेक कर सकते हैं पिंड मैसेज में। ठीक है, तो इस तरीके से अपन चलो वीडियो का अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना ज़्यादा डिले किए। सबसे पहले आज अपन देखेंगे Khandalai Ashram. ठीक है, Khandalai Ashram. आज एक छोटा सा अमेंडमेंट मैं आपके लिए करना चाह रहा हूँ। एक तो ये कि मैं खुद से अब हैंड रिटन नोट्स प्रिपेयर कर रहा हूँ हर एक लेक्चर का। इसके दो फ़ायदे होंगे। नंबर एक फ़ायदा तो ये कि हैंड रिटन में एक्यूरेट जो वर्डिंग रिक्वायर्ड है वो अपन लिख पाएंगे। दूसरा, आपको जो नोट्स अवेल कराने होंगे तो उस टाइम पे मैं आपको मेरे हैंड रिटन नोट्स से अवेल करा दूं। और हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी अपने को एनिमेशन ऐड करना है तो वो नहीं करेंगे। पीपीटी से ही मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो पीपीटीज़ में अपन बीच में एनिमेशन की रिक्वायरमेंट होगी तो वो भी अपन ऐड ऑन करते जाएंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। बट अपनी अब प्रेफरेंस क्या रहेगी कि अब पीपीटी में हैंड रिटन नोट्स से ही मैं आपको पढ़ाऊँगा। अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख देना, उसके अकॉर्डिंग और ज़्यादा अपने को जो चेंजेस करने होंगे वो चेंज कर लेंगे। बाकी मैंने बहुत सोच समझ के ये डिसीजन लिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये Dungarpur में स्टैब्लिश की गई थी और किसके द्वारा? माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा 1934 एडी में। और Dungarpur में भी आप देखोगे तो सागवाड़ा तहसील है, वहाँ पर इसको स्टैब्लिश किया गया था।
भील्स वहाँ पे बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हैं ये कम्युनिटी, जो ट्राइब्स है, भील ट्राइब है, उनकी पाल पर, पाल का मतलब एक पूरा ग्रुप बैठा था बहुत सारे भीलों का, तब उस टाइम पे इस इंस्टीट्यूशन को लॉन्च किया गया था जिसका नाम था Khandalai Ashram. इसका मेन जो टारगेट था वो थे भील और जो हरिजन थे ना, उनमें एजुकेशन को बढ़ाना, इसके अलावा उनका ओवरऑल डेवलपमेंट इंश्योर करना। इस इंस्टीट्यूशन ने, Khandalai Ashram ने एक स्कूल भी इस्टेब्लिश किया था भील स्टूडेंट्स के लिए। इसमें माणिक्यलाल वर्मा ने यहाँ पर लाइब्रेरी बनाई थी, डिस्पेंसरी भी बनवाई थी, स्कूल भी एक बनाया था जिसमें अपन ने ये बात की स्कूल इस्टेब्लिश किया गया था, डांस स्कूल भी था, टूल्स रूम भी था और एक फैसिलिटी थी जहाँ पर खादी की कताई की जा सकती थी, खादी की वेविंग हुआ करती थी इस आश्रम की बाउंड्री के अंदर ही। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा फैसिलिटेशन किया गया था भीलों के लिए माणिक्यलाल वर्मा के द्वारा इस Khandalai Ashram के थ्रू। नेक्स्ट है वो है Jeevan Kutir, जो कि Vanasthali आज टोंक में है। Vanasthali निवाई जो तहसील है वो पहले जयपुर में आया करता था, तो इसको स्टैब्लिश किया गया था हीरालाल शास्त्री जी के द्वारा, जो राजस्थान के पहले मुख्यमंत्री थे। उन्होंने 12 मई उन्नीस सौ उनतीस मतलब 1929 एडी को Vanasthali जगह पे, जो कि निवाई तहसील जयपुर डिस्ट्रिक्ट में आया करती थी उस टाइम पे, वहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था। इसका एम क्या था कि एक नए तरीके की विलेज सोसाइटी बनाई जाए जो खुद के रिसोर्सेज के बेसिस पे हो। कहने का मतलब गांधी जी का जो बेसिक आइडिया था ना कि विलेज जो है वो अपने आप में एक फुल इकोनॉमिक सिस्टम बन सकता है, उस आइडिया को एक तरीके से प्रोपोगेट किया था, वो काम किया गया था इस Jeevan Kutir के द्वारा, जिसको स्टैब्लिश किया गया था हीरालाल शास्त्री जी के द्वारा। अब इसमें देख लेते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स थे जिनके बेसिस पे यहाँ पर लोगों में एक पॉलिटिकल अवेयरनेस लाई गई थी। तो वो थी truth, peace, justice and accomplishment. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चार प्रिंसिपल्स थे, फोर प्रिंसिपल्स थे इस Jeevan Kutir में। इसीलिए नाम क्या दे दिया, Jeevan Kutir, मतलब जीवन जीने का तरीका यहाँ पे सिखाया जाएगा सही अच्छे से काम करते हुए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। इस Jeevan Kutir की अगर अपन बात करें तो इसमें जितने भी लोग पार्टिसिपेट करते थे ना, वो क्रिएटिव वर्क्स के लिए काम किया करते थे। उन्होंने किसी भी मूवमेंट में, चाहे वो कोई सा भी आंदोलन हुआ हो, रीजनल हो या नेशनल हो या प्रिंसली स्टेट्स में हो, किसी में भी कोई पार्टिसिपेशन नहीं किया। यहाँ के लोगों को केवल जीवन जीना सिखाया जाता था, वो भी कुछ मॉरल प्रिंसिपल्स पे, जिनके बारे में अभी अपन ने देखा। इस इंस्टीट्यूशन के या फिर Jeevan Kutir के मेन एक्टिविस्ट कौन-कौन थे वो नाम देख लो आप, बहुत इंपॉर्टेंट नेम्स हैं। हीरालाल शास्त्री खुद और उनकी पत्नी जिनका नाम था रत्ना रतन शास्त्री, ऐसे ही वेंकटेश पारीख, धीरेन्द्र सिंह और चंद्रशेखर शर्मा और इनके अलावा हरजी राम शर्मा। ऐसे करके ये मेजर जो भी एक्टिविस्ट थे जिनके नाम अपन ने देखे, आप नोट डाउन कर लो इनको। यहाँ पर आप देखोगे इस इंस्टीट्यूशन को एक सेल्फ सफिशिएंट सिस्टम बनाने की कोशिश की गई थी, तो इनको फाइनेंशियल असिस्टेंट जो थी, असिस्टेंस जो थी वो जयपुर के लोगों के द्वारा भी मिलती थी। ऐसे ही सीताराम सेखसरिया के द्वारा और दूसरे थे भागीरथ जी करनोडिया। ठीक है, तो इस तरीके से फाइनेंस कहाँ से मिलता था? एक तो जयपुर के लोगों के द्वारा, दूसरा सीताराम सेखसरिया के द्वारा और तीसरा थे भागीरथ जी करनोडिया। ठीक है, तो ऐसे करके इन डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से इनके पास में पैसा आता था। और ये जो दोनों जो पर्सन्स थे ना, सीताराम जी और भागीरथ जी, ये कोलकाता में बिजनेसमैन थे। यहाँ से इनका फंड यहाँ से ये लोग कलेक्ट किया करते थे। तो इस तरीके से हमने देखा Jeevan Kutir के बारे में। नेक्स्ट देखते हैं देश हितैषी सभा। इसको स्टैब्लिश किया गया था Udaipur में 2 जुलाई 1877 एडी को और इसके फर्स्ट प्रेसिडेंट बने थे महाराणा सज्जन सिंह ऑफ Udaipur. और एम क्या था कि कैसे भी करके मैरिटल डिस्कोर्ड जो भी थे, जितने भी इश्यूज आते थे शादियों को लेकर के, उनको सॉर्ट आउट करना। इस इंस्टीट्यूशन ने कुछ रूल्स फॉर्मुलेट किए थे, जिनमें पहला रूल था वो था राजपूती शादियों में जो खर्चा बहुत ज़्यादा होता था उसको कम करना। दूसरा, जो राजपूतों में, ब्राह्मणों में और महाजनों में, मतलब अपर कास्ट में जो पॉलीगैमी मतलब बहुपत्नीवाद, एक से ज़्यादा पत्नियां रखने का जो एक एक सिस्टम चल रहा था, उससे संबंधित कानून बनाए गए थे। महाजन और ब्राह्मण जो थे उनको परमिट ये कर दिया गया था कि भाई आप 40 साल तक आपको अगर पहली बीवी से बच्चा पैदा नहीं होता है तो आप दूसरी शादी कर सकते हो। ठीक है, तो महाजन और ब्राह्मण्स के लिए तो 40 साल के बाद में एक मेल जो है वो दूसरी शादी कर सकता है, बट एक कंडीशन है, अगर उसको अपनी पहली बीवी से बच्चा नहीं मिलता है, पैदा नहीं होता है। दूसरा, राजपूतों के लिए दो शादियां तो देखो कॉमन थी, टू मैरिजेस तो कॉमन थी राजपूतों में, बट 45 साल की उम्र से पहले पहले तीसरी शादी अगर कोई करना चाहता तो वो कर सकता था। ठीक है, तो इस तरीके से एक रेगुलेशन क्रिएट किया, रूल स्टैब्लिश करने की कोशिश की थी मैरिटल डिस्कॉर्ड से रिलेटेड। साथ में जो मैरिज और डाइवोर्स से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज़ होती थी ना, तो वहाँ पर जो एक्सपेंडिचर हुआ करते थे, खर्चे जो होते थे बहुत ज़्यादा होते थे, तो उन खर्चों को कम करने के लिए इस Desh Hiteshini Sabha ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। तो मैरिटल इश्यूज से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आए तो सीधा अपने को Desh Hiteshini Sabha का नाम ले लेना है Udaipur की। नेक्स्ट है Pratap Sabha Udaipur. इसको स्टैब्लिश किया गया था 1915 एडी में। किसकी मेमोरी में? महाराणा प्रताप की मेमोरी में, और स्टैब्लिश किया गया था Udaipur में। इसको ऑपरेट करने वाले जो मेन लीडर थे उनका नाम था बलवंत सिंह मेहता। एम क्या था? लोगों में सेल्फ रिस्पेक्ट का सेंस डेवलप करना और एक इंडिपेंडेंस के लिए जील लेके आना कि हमें स्वतंत्र होकर के खुद से खुद को रूल करना है। यहाँ से बहुत सारे पब्लिश पब्लिकेशन हुआ करते थे, डिस्ट्रीब्यूशन हुआ करते थे लिटरेचर लिटरेरी एक्टिविटीज़ के, जो कि कहीं ना कहीं वीर रस मतलब स्ट्रगल करके अपनी इंडिपेंडेंस को गेन करना, लड़ाई करना, ठीक है, उससे संबंधित वो लिटरेरी एक्टिविटीज़ हुआ करती थी। उन सब्जेक्ट्स पे लिखा जाता था और फिर वो पब्लिश किया जाता था। तो महाराणा प्रताप ने जिस तरीके से अकबर की सबॉर्डिनेशन एक्सेप्ट नहीं की, इस तरीके से वो चीज़ें याद दिलाने के लिए, वो वीर रस याद दिलाने के लिए यहाँ पर Pratap Sabha से ये एक्टिविटीज़ की जाती थी लोगों को जागरूक करने के लिए। यहाँ पर अगर अपन देखें तो एक पब्लिक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी Udaipur में, जब जमनालाल बजाज वहाँ पर आए थे और वहाँ पर जो Bijoliya मूवमेंट चल रहा था ना, पीजन मूवमेंट, उसको एंडोर्स किया गया था, उसको एक सहयोग प्रदान किया गया था, उसको मान्यता प्रदान की गई थी, ठीक है। तो Pratap Sabha, ठीक है, महाराणा प्रताप, तो आइडिया लग जाएगा आपको कि महाराणा प्रताप कैसा आदमी था। तो उसी से कहीं ना कहीं ये इंस्पिरेशन ली थी इस इंस्टीट्यूशन ने। 1938 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने प्रताप जयंती को मनाने से मेवाड़ में बैन लगा दिया था कि भाई अब आगे से प्रताप जयंती को आप सेलिब्रेट नहीं करोगे, क्योंकि ब्रिटिशर्स को डर क्या था कि भाई जैसे महाराणा प्रताप ने अकबर की सबॉर्डिनेशन एक्सेप्ट नहीं की, तो भाई ये लोग महाराणा प्रताप के अगर अगर उसके कद, उसके कदमों को फॉलो करेंगे तो भाई ये तो हमारी भी मतलब जड़ें उखाड़ के फेंक देंगे। तो ये डर था एक तरीके का, एक एप्रीहेंशन क्रिएट हो गया था कि नेशनल अवेयरनेस आ रही है लोगों के बीच में। तो इसलिए 1938 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने महाराणा प्रताप की जो जयंती थी मेवाड़ में जो सेलिब्रेट हुआ करती थी उसको भी बैन कर दिया था। तो आप देख सकते हो कि कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इन इंस्टीट्यूशंस ने। नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन इज़ Mahila Mandal, जो कि Udaipur में स्टैब्लिश किया गया था 10 नवंबर 1935 को, और इसको स्टैब्लिश किया गया था दयाशंकर श्रोत्रिय के द्वारा Udaipur में। एम क्या था? एजुकेशन के थ्रू जो औरतें थी उनमें पॉलिटिकल अवेयरनेस लेके आना और एक नेशनलिज्म का सेंस लेके आना कि राष्ट्रवाद या राष्ट्रीयता क्या चीज़ होती है, किस तरीके से हम हमारे देश को आज़ाद करवा सकते हैं थ्रू एजुकेशन। ये चीज़ अवेयरनेस फैलाई जा रही थी Mahila Mandal Udaipur के द्वारा वहाँ की औरतों में। अब होता क्या था, इस इंस्टीट्यूशन में किसी को अगर एडमिशन लेना होता तो उसको एक तरीके से प्रतिज्ञा लेनी होती थी, that person has to pledge, क्या कि वो इंडिजीनस क्लोथ पहनेगा, अंग्रेज़ों के जो बाहर से मैनचेस्टर से बन के जो कपड़े आ रहे हैं वो नहीं पहनेगा, खुद के हाथों से काट करके खुद से बनाएगा खादी के कपड़े या कॉटन के कपड़े वो पहनेगा। दूसरा, चरखा चलाने का उसका काम रहेगा इस इंस्टीट्यूशन में जैसे ही एंटर हो जाएगा। तो ये दो चीज़ें इनके लिए मैंडेटरी हुआ करती थी, जो भी औरतें यहाँ पर एजुकेशन लेने के लिए आती थी उनके एडमिशन के लिए मैंडेटरी थी कि वो चरखा चलाए और इंडिजीनस हमारे यहाँ के लोकल कपड़े पहने। इन औरतों को ट्रेनिंग भी दी जाती थी, तो ट्रेनिंग कैंप्स भी लगाए जाते थे कि किस तरीके से आप और ज़्यादा पॉलिटिकली अवेयर हो सकते हो और हमारा जो देश है उसको आज़ाद कराने में आप कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हो। ठीक है, इस Mahila Mandal में इसको स्टैब्लिश किसने, किसने किया? दयाशंकर क्षत्रिय ने। इनकी पत्नी कमला क्षत्रिय ने भी बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन किया था, जो कि दयाशंकर क्षत्रिय की पत्नी थी कमला क्षत्रिय। तो ये नाम जो आ रहा है ना औरतों के, जैसे रतन शास्त्री आ गया, कमला क्षत्रिय, ये नाम एक तरफ साइड में लिख लेना, क्योंकि क्रांतिकारी गतिविधियों की जब बात आएगी और अपन वुमेन के पार्टिसिपेशन की बात करेंगे ना, तो वहाँ पर ये नाम रिपीट होंगे, तो आप ये ध्यान ही रखना। और जो मेल हैं वो तो हर इंस्टीट्यूशन में कुछ ना कुछ अटैच नेम आ ही रहे हैं। नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन है वो है Marwar Lok Parishad Jodhpur. इसको स्टैब्लिश किया गया था 1938 में और इसके लिए इंस्पिरेशन बने थे जय नारायण व्यास। अब इंस्पिरेशन ही क्यों बने? क्योंकि जय नारायण व्यास का अपन ने एक कंटेक्स्ट अभी प्रीवियस आर्टिकल में डिस्कस किया था, प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि जैसे ही Jodhpur के महाराजा ने एक ऑर्डर निकाला कि जितने भी एनिमल हैं उनमें फीमेल एनिमल्स को बाहर निकाल दिया जाए, तो उसके अगेंस्ट में जयनारायण व्यास लेड जो पूरा ग्रुप था ना, उन्होंने प्रोटेस्ट रजिस्टर कराया था। तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं इनको देश निकाला देने का डर था। तो ये कहाँ चले जाते हैं? अजमेर ब्यावर वाले रीजन में चले जाते हैं। तो इस वजह से ये ऑलरेडी एग्जाइल्ड थे, मतलब देश निकाले पे थे या बाहर थे Jodhpur से, तो इनसे एक इंस्पिरेशन ड्रॉ की गई। और फिर बाद में जब ये इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया गया ना Marwar Lok Parishad Jodhpur, तो इसके प्रेसिडेंट फर्स्ट में बने रणछोड़ दास गट्टाणी। ठीक है, ये नाम आप याद रखना कि इंस्पिरेशन तो जयनारायण व्यास जी से ली गई, बट प्रेसिडेंट फर्स्ट कौन बना? रणछोड़ दास गट्टाणी। मेन एक्टिविस्ट की अगर अपन बात करें तो उनमें नाम रहे इस इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड अचलेश्वर प्रसाद शर्मा, ऐसे ही छगन चौपसानी वाला, चौपासनी वाला, ऐसे ही मथुरादास माथुर और अभयमल जैन, ये चार इंपॉर्टेंट नेम है। और साथ में रणछोड़ दास गट्टाणी, ये तो है ही, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। अब इसका एम क्या था कि महाराजा के अंडर जो रूल जिस महाराजा के अंडर चल रहा है मारवाड़ में, उसी के अंडर में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट स्टैब्लिश की जाए। और रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट मैंने आपको कल बताई थी कि हर कुछ टाइम के बाद में इलेक्शन हो तो उस सरकार को अपनी जिम्मेदारियों को याद दिलाया जाए कि भैया आपने पिछले चार साल पाँच साल में अच्छा काम नहीं किया, अब हम आपको वोट नहीं देंगे। तो उनकी एक जिम्मेदारी अपने आप ही बन जाए कि भाई अच्छा काम तो करना ही पड़ेगा, नहीं तो हम सत्ता से बाहर निकल जाएंगे। तो ऐसी सरकारें रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है जो कि डेमोक्रेसी में देखी जा सकती है, जैसे कि इंडिया। इस इंस्टीट्यूशन की जिसका नाम है मारवाड़ लोक परिषद, इसकी बहुत सारी ब्रांचेस भी खोली गई मारवाड़ के डिफरेंट परगनाज में, मतलब मारवाड़ के डिफरेंट जो एरियाज थे वहाँ पर बहुत सारी ब्रांचेस भी खोली गई। इस इंस्टीट्यूशन को जो जिसका नाम है, एक सेकेंड, हाँ बीच में वो कोई आ गया था, मारवाड़ लोक परिषद, ठीक है, तो उसको बैन कर दिया गया था गवर्नमेंट के द्वारा। क्यों? क्योंकि हो क्या गया था कि धीरे धीरे जो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की जो डिमांड थी ना, वो बहुत ही ज़्यादा मोमेंटम ले चुकी थी, बहुत ज़्यादा पीक पे पहुंच गई थी ये डिमांड। तो इस वजह से गवर्नमेंट ने इस इंस्टीट्यूशन मारवाड़ लोक परिषद को बैन कर दिया था 8 मार्च 1940 को। अब जैसे ही इस इंस्टीट्यूशन को बैन किया गया तो एक ह्यूज डेमोन्स्ट्रेशन निकला, जुलूस निकाला गया लोगों के द्वारा। अब होता क्या है कि जब ये बैन कर दिया गया तो इसके जितने भी लीडर्स थे उनको क्या कर लिया गया था, अरेस्ट कर लिया गया था। अब अरेस्ट कर लिया गया तो इस चीज़ के अगेंस्ट में लोग सड़कों पे या फिर मतलब स्ट्रीट्स में उतर आए थे और उन्होंने बहुत ही गजब का जुलूस निकाला था 2 अप्रैल 1940 को। और इसका अल्टीमेटली रिजल्ट क्या निकला, एक एग्रीमेंट साइन हुआ गवर्नमेंट के बीच में और इस मारवाड़ लोक परिषद के बीच में, और परिषद को एक एक्सेप्टेंस मिली कि हाँ ठीक है, ये एक लीगल एंटिटी है, इसको मारवाड़ पब्लिक सोसाइटीज़ एक्ट के अंडर में रिकग्निशन मिलना शुरू हो गया। तो ऐसे करके आप देख सकते हो कि मारवाड़ लोक परिषद जो है वो कैसे एक लीगल एंटिटी बनी और किस तरीके से ये मास लेवल पे काम करती रही और रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की डिमांड करती रही। नेक्स्ट है राजपूत देशी राज्य परिषद। ये स्टैब्लिश की गई थी 1928 में और स्टैब्लिश करने वाले जो लीडर्स थे उनके नाम देख लो, विजय सिंह पथिक, केसरी सिंह बारेट, रामनारायण चौधरी और दामोदर लाल राठी। इसका फर्स्ट सेशन जो था वो अजमेर में हुआ और इसके प्रेसिडेंट बने थे अमृतलाल सेठ। ठीक है, इसका मेन काम क्या था, जितने भी स्टेट्स थे ना उन स्टेट्स के द्वारा जो एक्सप्लॉइटेशन की जो शोषणकारी जो पॉलिसीज़ फॉलो की जाती थी जिसकी वजह से लोगों का या फिर जो भी मजदूर हुआ करते थे या जो पीजेंट्स हुआ करते थे उनका शोषण किया जाता था, उस पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज़ किया जाता था इस राजपुताना देसी राज्य परिषद के द्वारा। ठीक है, इस देसी राज्य परिषद ने एक रास्ता अख्तियार किया, रास्ता दिखाया कि किस तरीके से कानूनों को चेंज किया जा सकता है एक अच्छा स्टेट या अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए। साथ में लोगों को अवेयर भी किया इस इंस्टीट्यूशन में कि कैसे सोवरन सिस्टम काम किया करते हैं और किस तरीके से आप भी कैपेबल हो एक सोवरन सिस्टम को डेवलप करने में। तो ये काम हो गया किसका? राजपुताना देसी राज्य परिषद का। ऐसे ही next important institution Rajasthan Vidyapeeth Udaipur. देखो, इसको स्टैब्लिश किया गया था अगस्त 1931 में और स्टैब्लिश करने वाले थे जनार्दन राय नागर। इसका एम क्या था कि नेशनलिज्म का एक सेंस डेवलप किया जाए स्टूडेंट्स में, और वो भी हिंदी भाषा के थ्रू, और इसके अलावा एजुकेशन का स्प्रेड करना भी एक इम्पॉर्टेंट काम था। तो Rajasthan vidyapith कहाँ पे स्टैब्लिश हुई? Udaipur में। अब आप देखोगे इस इंस्टीट्यूशन के अंडर में बहुत से और भी इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किए गए, जैसे कि श्रमजीवी विद्यालय जो कि 1937 में स्टैब्लिश किए गए थे रमेश चंद्र राय के द्वारा। ऐसे ही लोक शिक्षण विभाग भी स्टैब्लिश किया गया था 1939 में। इसी तरीके से जनपद विभाग भी स्टैब्लिश किया गया था 1941 में। ऐसे ही साहित्य संस्थान और महाराणा कुंभा कला केंद्र ये 1946 में स्टैब्लिश किए गए थे। ये सारे इंस्टीट्यूशन इस Rajasthan vidyapith के अंडर में ही स्टैब्लिश किए गए थे। और आज अगर देखोगे तो Udaipur में ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी के तौर पे एग्जिस्टेंस में है, जिसका नाम है जनार्दन राय नागर विद्यापीठ, जिन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया गया था, जिन्होंने इस्टेब्लिश किया था इस Rajasthan vidyapith Udaipur को। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि आज का स्टेटस क्या है, किस तरीके से इंस्टीट्यूशन ने काम किया था। नेक्स्ट है Rajasthan Harijan Sewa Sangh. इसको स्टैब्लिश किया गया था 1932 में और इसके प्रेसिडेंट बने थे घनश्याम दास बिड़ला। ठीक है, पिलानी वाले घनश्याम दास बिड़ला को इसका हेड बनाया गया था। ठीक है, साथ में हरविलास शारदा ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, जो कि इस Rajasthan Harijan Sewa Sangh की राजपुताना वाली जो ब्रांच थी ना, उसके हेड बने फिर बाद में। मतलब घनश्याम दास बिड़ला जो प्रेसिडेंट थे, उन्होंने हरविलास शारदा को राजपुताना ब्रांच ऑफ राज, Rajasthan Harijan Sewa Sangh की हेड बना दिया गया था। ठीक है, यहाँ पर लोगों को, यहाँ पर जो हायर कास्ट के जो हायर कास्ट के जो लोग थे ना, उन्होंने बहुत सी स्कूल्स भी ओपन की थी राजपूताना हरिजन सेवा संघ के एक तरीके से डायरेक्शन के बेसिस पे कि कैसे भी करके जो डाउन ट्रोडन सेक्शंस थे उनको अपलिफ्ट किया जाए। इसके अलावा माणिक्यलाल वर्मा ने अपना एक सेवा आश्रम करके भी नारेली करके गांव है अजमेर में, कभी आप जाओ तो वहाँ पे नारेली में आज तो जैन मंदिर बन गया बहुत बड़ा, कभी जाओ तो आप, ठीक है। तो वहाँ पर माणिक्यलाल वर्मा ने एक सेवा आश्रम करके एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया नारेली में, जो कि अजमेर के पास में ही पड़ता है, एक छोटा गांव है, जिससे कि वो हरिजन सेवा को स्मूथली कंडक्ट कर सके उस रीजन में। वहाँ पर लोगों को ट्रेनिंग दी जाती थी कि कैसे वो स्पिनिंग कर सकते हैं यान की और सेल्फ डिपेंडेंट हो सकते हैं। कहने का मतलब गांधी जी वाले प्रिंसिपल्स को यहाँ पे एक तरीके से एनहेंस करने की कोशिश की गई कि एक गरीब से गरीब इंसान या फिर जो नीचे तब निचले तबके का जो लोग जो लोग होते हैं वो किस तरीके से अपनी लाइफ में स्ट्रगल करके स्टैंड कर सकते हैं, सेल्फ डिपेंडेंट हो सकते हैं। अगर इस वे में हम देखें तो संघ ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था हमारे यहाँ के हरिजन लोगों के बीच में Political awareness लाने के लिए और उनको एजुकेट करने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से राजस्थान हरिजन सेवा संघ भी अपना कंप्लीट होता है। नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन वो है Vidhya Pracharini Sabha Bijoliya. देखो इसमें नाम Bijoliya का आ गया है तो आप समझ जाओगे। इसको स्टैब्लिश किया गया था साधु सीताराम दास के द्वारा Bijoliya में, जो कि राजस्थान सेवा संघ के उस टाइम पे चेयरमैन हुआ करते थे। इन्होंने 1915 में धीरे धीरे जैसे टाइम बीता तो विजय सिंह पथिक ने इस विद्या प्रचारिणी सभा को अपने अंडर में ले लिया और फिर वो ही इसके पूरी एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करवाया करते थे 1915 के बाद में। यहाँ पर जैसे कि नाम से पता पड़ रहा है विद्या मतलब ज्ञान, शिक्षा की बात की जाएगी, तो यहाँ पर कैरेक्टर बिल्डिंग के साथ में डिफरेंट डिफरेंट स्टडीज़ पढ़ाई जाती थी इस कैंपस में या फिर इस इंस्टीट्यूशन में। विद्या प्रचारिणी सभा में टीचिंग के साथ में टीचिंग जो होती थी, जो एक तो स्टडी के लिए होती थी, जो सब्जेक्ट हुआ करते थे उनको पढ़ाना, और जो सबसे इम्पोर्टेंट काम था वो था कैरेक्टर बिल्डिंग, चरित्र निर्माण का काम किया जाता था यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इस इंस्टीट्यूशन में बूढ़े लोगों की भी पढ़ाई करने का एक मतलब मौका था उनके पास भी पढ़ने का, रात के टाइम पे वो आके पढ़ सकते थे यहाँ पे। इन्होंने जो Bijoliya पीजेंट मूवमेंट हुआ था ना, Bijoliya किसान आंदोलन, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इस Vidhya Pracharini Sabha ने। तो आप ये नाम याद रखना और ये डिटेल ध्यान रखने की कोशिश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नेक्स्ट आता है सर्वहितकारिणी सभा Churu, इसको स्टैब्लिश किया गया था 1913-14 एडी में। स्टैब्लिश किया गया था किसके द्वारा? स्वामी गोपाल दास, पंडित कन्हैयालाल, पंडित श्रीराम मास्टर, इन्होंने मिलकर के Churu में ये स्टैब्लिश की थी। और एम क्या था? एजुकेशन को प्रमोट करना और जो दीन बंधु जो थे, डेस्टिट्यूट्स जो थे, उनकी सहायता करना और सोशल रिफॉर्म्स लेके आना, हमारी सोसाइटी में जो भी परेशानियां थी उनको दूर करना। इस सर्वहितकारिणी सभा के अंदर ही एक सर्वहितकारिणी पुत्री पाठशाला भी स्टैब्लिश की गई थी। और पुत्री से आपको पता पड़ गया होगा कि बेटियों की एजुकेशन को इम्प्रूव करना, तो Churu में इसको स्टैब्लिश किया गया था इस पाठशाला को, स्कूल को, जहां पर वुमेन एजुकेशन को इंक्रीज करने का मेन पर्पस हुआ करता था। इसके अलावा जो हरिजन्स थे उन हरिजन्स को एजुकेशन देने के लिए कबीर पाठशाला भी स्टैब्लिश की गई थी इस सर्वहितकारिणी सभा Churu के द्वारा। ये जो सभा थी इसने रिपीटेडली एक डिमांड हमेशा से रखी, क्या? कि जितने भी गवर्नमेंट कोर्ट्स हैं वहाँ पर हिंदी भाषा का यूज़ होना चाहिए। ये एक अपने आप में एक डिस्टिंग्विश, एक डिफरेंट डिमांड थी। तो ये कई बार एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। इसी तरीके से आप देखोगे तो इस इंस्टीट्यूशन की वर्किंग पर इन्फ्लुएंस था आर्य समाज का भी, जो दयानंद सरस्वती जी ने स्टैब्लिश किया था। तो इस तरीके से सर्वहितकारिणी सभा Churu ये भी अपनी कंप्लीट होती है। नेक्स्ट आता है Siksha Kutir, Jeevan Kutir Vanasthali, एग्जैक्टली वो ही Siksha Kutir Vanasthali. ये भी Vanasthali विद्यापीठ जो आज बन के आप देखते हो, वहाँ पर गर्ल्स एजुकेशन को मेनली प्रमोट किया जाता है, वो ही ये Siksha Kutir था। तो इसको स्टैब्लिश किया गया था 1935 में, जब शांताबाई जो कि पंडित हीरालाल शास्त्री जी की बेटी थी, उनकी डेथ हो जाती है, तो उनकी मेमोरी में ये स्टैब्लिश किया जाता है। और इसके पूरे मैनेजमेंट को देखने का काम करते हैं श्रीमती रतन देवी, जो कि हीरालाल शास्त्री जी की बेटी पत्नी और शांताबाई की माँ, उन्होंने संभाला एडमिनिस्ट्रेशन और साथ में इनका इनकी हेल्प किया करते थे प्रकाश चंद्र गोयल। तो ऐसे करके इन्होंने इस इंस्टीट्यूशन को रन करवाया। यहाँ पर नेशनलिज्म और एजुकेशन से रिलेटेड एक्टिविटीज़ करवाई जाती थी। कहने का मतलब जो लड़कियाँ थी यहाँ पर, उनमें नेशनलिज्म की भावना और एजुकेशन को प्रमोट किया जाता था इस Siksha Kutir में। ऐसे ही यहाँ पर पंचमुखी एजुकेशन दी जाती थी। चार तो अपन ने मॉरल देखे ही थे, राइट? चार प्रिंसिपल्स जो Jeevan Kutir के थे, वहाँ पर तो जीवन जीना सिखाया जा रहा था। अब यहाँ पर एजुकेशन के लिए पंचमुखी सिस्टम शुरू किया गया और वो पंचमुखी में पांच प्रिंसिपल क्या थे? Moral education, physical education, practical education, artistic education and mental ability. ऐसे करके पांच प्रिंसिपल्स पे ये काम करता है, ठीक है। तो चार प्रिंसिपल की बात आए तो Jeevan Kutir और पांच प्रिंसिपल्स की बात आए तो Siksha Kutir, ठीक है। इस इंस्टीट्यूशन को कहीं ना कहीं कॉन्टिग्यूइटी ऑफ गांधी जी मिली हुई थी, मतलब गांधी जी का सानिध्य इसको मिला हुआ था इस इंस्टीट्यूशन को, कॉन्टिग्यूइटी बोला जाता है इसको, सानिध्य को। तो गांधी जी का भी पेट्रोनेज यहाँ पर कहीं ना कहीं लगातार इसको मिलता रहता था। तो ऐसे करके जितने भी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस थे उनको अपन ने डिटेल में स्टडी आउट करने की कोशिश की है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जानने की कोशिश कर लेते हैं कि राजस्थान में जो Political awareness आई है उसमें और कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन ने किस तरीके से काम किया। देखो, महाराणा फतेह सिंह, ये ये अपन इंसिडेंट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आर्ट एंड कल्चर में, जब लिटरेरी एक्टिविटीज़ की बात की थी। जब महाराणा फतेह सिंह दिल्ली में जो कोरोनेशन सेरेमनी होने वाली थी एडवर्ड सेवेंथ की, उसको अटेंड करने के लिए जब जा रहे थे ना, तो केसरी सिंह बारेट ने अपनी बुक एक जिसका नाम था चेतावनी रा चुंगटिया, जिसमें महाराणा फतेह सिंह को चेतावनी दी थी कि भाई तुम्हारे पूर्वज तो कैसे थे महाराणा प्रताप जैसे, और तुम हो कि ब्रिटिशर्स के आगे पीछे घूमते फिरते रहते हो। तो एक चेतावनी मतलब एक खुली चैलेंज दे दिया कि बोले कि आप किस तरीके से जा सकते हो वहाँ पे। तो जैसे ही उस बुक को पढ़ा तो फतेह सिंह ने दिल्ली जाने से मना कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि एक बुक ने, एक लिटरेरी एक्टिविटी ने या लिटरेरी जो क्रिएशन थी उसने कितना रेवोल्यूशनरी काम किया कि महाराणा फतेह सिंह को, Udaipur के महाराणा को दिल्ली में coronation ceremony of Edward seventh उसको अटेंड करने से रोक दिया। तो अपन देख सकते हैं कितना Political awareness धीरे धीरे आने लग गई थी कि एक लिटरेरी एक्टिविटी से भी कितना रेवोल्यूशनरी काम किया जा सकता था। इसके अलावा और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो अर्जुन लाल सेठी जो कि अजमेर के थे, उन्होंने जैन वर्धमान विद्यालय स्टैब्लिश किया था जयपुर में 1907 में। ठीक है, वहाँ पर पेट्रियोटिज्म, राष्ट्रवाद, राष्ट्रीयता के बारे में बताया जाता था, सेंस ऑफ सेक्रीफाइसेस की बलिदान से कितना फ़ायदा हो सकता है और बलिदान देने के लिए किस तरीके से तैयार किया जा सकता है स्टूडेंट्स को, यूथ को, वो काम किया जाता था इस जैन वर्धमान विद्यालय में। इसके अलावा स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग भी दी जाती थी कि कैसे हथियार चलाए जाते हैं। तो ये हो गया अपना जैन वर्धमान विद्यालय। इसके अलावा स्वदेशी मूवमेंट जब चल रहा था तो उस मूवमेंट से रिलेटेड ही कहीं ना कहीं एक इन्फ्लुएंस्ड वे में राजस्थान में भी सिरोही, Dungarpur, मेवाड़ और बांसवाड़ा वाले रीजन में एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया गया, उसका नाम था स्वदेशी मूवमेंट से इंस्पायर्ड होकर के स्वामी गोविंद गिरी के द्वारा। तो अगर पूछा जाए कि गोविंद गिरी के द्वारा स्वदेशी मूवमेंट स्टार्ट किया गया था तो कौन से रीजन में, तो सदर्न राजस्थान में। या फिर ये पूछ ले कि संप सभा या फिर सभ्य सभा, ठीक है, संप सभा या फिर सभ्य सभा, सभ्य तो अपन हिंदी में बोलते हैं और अगर भीलों की ट्राइबल लैंग्वेज में चले जाए तो संप सभा, ठीक है। तो इसको स्टैब्लिश किसने किया था, तो स्वामी गोविंद गिरी ने ही किया था। कहाँ पर? राजस्थान के दक्षिणी पहाड़ी क्षेत्रों में, that means southern mountainous region of Rajasthan.
और इसका पर्पज़ क्या था कि एक पॉलिटिकल अवेयरनेस देना वहाँ के लोगों के बीच में, क्योंकि अल्टीमेटली अपना टॉपिक क्या चल रहा है बातचीत का, एक ही चल रहा है, पॉलिटिकल अवेयरनेस। क्या क्या इंस्टीट्यूशन थे, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने, कौन कौन सी पर्सनैलिटीज़ ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो अगर सदर्न Rajasthan में या ट्राइबल रीजन ऑफ Rajasthan में पॉलिटिकल अवेयरनेस की बात आए तो वहाँ पर स्वामी गोविंद गिरी का नाम ना आए, हो ही नहीं सकता। ठीक है, इस तरीके से last and most important thing about the political awareness in Rajasthan is कि जब रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा चल रही थी ना, तो उस टाइम पे एक यंग मैन को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि भाई Rajasthan से आप हथियार ला करके और रेवोल्यूशनरी जो भी लीडर्स थे उनको हथियार की सप्लाई करना। तो वो यंग मैन कौन था? भूप सिंह। और भूप सिंह को बाद में हमने किस नाम से जानना शुरू कर दिया? विजय सिंह पथिक। ठीक है, तो विजय सिंह पथिक ने 1912 में एक इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश कर दिया जिसका नाम था वीर भारत समाज। उस वीर भारत समाज का पर्पज़ क्या था कि कैसे भी करके Rajasthan से वेपन कलेक्ट करने और इन रेवोल्यूशनरी क्रांतिकारियों तक वो हथियार पहुंचाने, जिससे कि अंग्रेजी शासन को उखाड़ के फेंका जा सके। ठीक है, तो इस तरीके से वीर भारत समाज किसने स्टैब्लिश किया? विजय सिंह पथिक ने। पर्पज़ क्या था? Rajasthan से हथियारों को ले जाकर के ले देना किसको? जितने भी क्रांतिकारी थे उनको। और स्टैब्लिश कब किया गया था इसको? 1912 में। ठीक है, तो इस तरीके से ये जो पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करने में जितने भी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस थे उनके बारे में हमने डिटेल से जानने की कोशिश की है। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही मिल जाएगा और बाकी डिटेल मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में दे ही दी जो भी मुझे देना था। Thank you very much for watching this video.